स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 10 के विज्ञान पेपर हल के बारे में अध्ययन करेंगे। जो पेपर का कोड है 824 बी एन। तो यूपी बोर्ड में सात जो है सेट पेपर बनता है। आज सात सेट पेपर में पहला पेपर हल किया जाएगा 824 बी एन। तो 824 बी एन में कौन कौन से प्रश्न पूछे गए थे, सभी प्रश्नों को हल करके आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। यहाँ देख सकते हैं पहला प्रश्न आया हुआ था कि वक्रता त्रिज्या का मात्रक होता है। अब वक्रता त्रिज्या का मात्रक क्या होता है? पहला ऑप्शन दिया गया है मीटर है, सेंटीमीटर है, मिलीमीटर है, इनमें से सभी। तो याद रखिएगा वक्रता त्रिज्या को जो मापा जाता है वह मीटर से भी मापा जाता है, सेंटीमीटर से भी मापा जाता है, मिलीमीटर से भी मापा जाता है, किलोमीटर से भी मापा जाता है। तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, इनमें से सभी क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। तो यहाँ पर विकल्प नंबर चौथा क्या होगा, सही होगा। ख वाला प्रश्न दिया गया है कि एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करने पर एक प्रकाश किरण के लिए अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण के तुलना में अधिक होता है। यदि प्रकाश की किरण, अब यहाँ पर बताना है जब एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जब प्रकाश प्रवेश करता है तो प्रकाश किरण के लिए अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण की तुलना में क्या होता है, अधिक होता है। तो यह कब अधिक होता है? पहला दिया गया है सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रहा जा रही है, दूसरा विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रही है, सघन एवं विरल माध्यम के संयुक्त सतह की दिशा में जा रही है, दोनों माध्यम एक ही हो। तो इसमें ऑप्शन नंबर पहला जो होगा सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है तो प्रकाश की किरणें अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण की तुलना में क्या होता है, अधिक होता है। तो इसमें विकल्प नंबर वन जो है क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसी पेपर को जो है संपूर्ण यहाँ पर लिखा गया है। तो यहाँ विकल्प नंबर जो है एक जो है क्या सही है, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है। तो अब अगला प्रश्न जो दिया गया है गौ वाला प्रश्न देख सकते हैं। गौ वाला प्रश्न क्या दिया गया है, अब यह न्यूमेरिकल प्रश्न है, इसको हल करके आपको बताया जाएगा। प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़ों को चार बराबर भागों में काटा जाता है। कितने बराबर में? चार भागों में काटा जाता है। इन टुकड़ों को फिर समांतर क्रम में संयोजित कर देते हैं। यदि तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाए, आर डैश है तो आर डैश बटा आर का अनुपात मान होगा। यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है, एक बटा चार है, चार है, सोलह है, एक बटा सोलह है।
इसमें आर डैश बटा आर का अनुपात पूछा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर प्रतिरोध को कितने बराबर भागों में काटा गया है, तो चार बराबर भागों में काटा गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको कैसे हल किया जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे आर वन बराबर क्या हो जाएगा, आर बटा चार, मतलब ये पहला भाग हो गया, आर बटा चार दूसरा भाग हो गया, आर बटा चार तीसरा भाग हो गया और आर बटा चार जो है चौथा भाग हो गया। इसमें चारों में जो है देख सकते हैं बराबर भागों में विभाजित किया गया है। यहाँ कितने प्रतिरोध हैं, चार प्रतिरोध हैं, R one, R two, R three, R four है। अब यहाँ पर इसको समांतर क्रम में जोड़ना है, तो लिखेंगे समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध का सूत्र क्या होता है, तो आप सभी विद्यार्थी जानते हैं एक बटा आर डैश। अब यहाँ पर आर डैश क्यों लिखा जाएगा, क्योंकि प्रश्न में कहा गया है कि समांतर क्रम में जो तुल्य प्रतिरोध होगा उसको आर डैश से प्रदर्शित किया जाएगा। तो एक बटा आर डैश बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are two plus एक बटा आर थ्री प्लस एक बटा आर फोर. यह किसका सूत्र है, तो समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध का सूत्र है। एक बटा आर डैश हो जाएगा, एक बटा आर वन का मान, तो आर वन का मान ऊपर देख सकते हैं आर बटा क्या है, चार है, are to का मान भी वही है। तो यहाँ आर वन के जगह आप क्या लिखेंगे, आर बटा चार, are to की जगह आर बटा चार, आर बटा चार, आर बटा चार, मतलब R one, R two, R three, R four का मान आपस में क्या है, बराबर हैं। अब ये चार जो नीचे है वो ऊपर चला जाएगा, तो चार इक्यानम चार, चार इक्यानम चार, चार इक्यानम चार और चार इक्यानम चार, जो नीचे है वो कहाँ भेज सकते हैं, ऊपर भेज सकते हैं। तो क्या बन जाएगा, चार बटा आर, चार बटा आर, चार बटा आर और चार बटा आर. इसमें देखेंगे जो है हर आपस में क्या है, तो इनमें चारों में देख सकते हैं हर आपस में बराबर हैं। तो यहाँ आर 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 जो हर बराबर है, तो नीचे क्या लिख देंगे, आर लिख देंगे। चार चार आठ चार बारह चार सोलह, तो सोलह बटा क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। ये लाइन जो है आपसे विद्यार्थियों को अच्छे से समझ में आ रहा हो कैसे इसको सॉल्व किया गया। आगे देख सकते हैं कि अब यहाँ पे इसका उल्टा कर देंगे, आर डैश ऊपर जाएगा, वन नीचे जाएगा, आर ऊपर जाएगा, सोलह नीचे आ जाएगा, तो आर डैश बटा एक बराबर आर बटा क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो यह लाइन भी आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो यह आर को जो है यह अंश में है, इसको हर में जब भेज देंगे तो यह आर जो ऊपर था यह अंश में था यह हर में आ जाएगा और वन वाला वहां भेज देंगे तो क्या बन जाएगा, एक बटा सोलह हो जाएगा। मतलब इसमें विकल्प नंबर चौथा जो है क्या है, सही है। विकल्प नंबर चौथा में जो है ऑप्शन में क्या दिया गया था, एक बटा सोलह दिया गया है। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर एक बटा सोलह ऑप्शन इसमें दिया गया है। तो यह कैसे सिद्ध हुआ आप सभी विद्यार्थी समझ में आ गया होगा कैसे इसको सिद्ध करके बताया गया। तो इसे चाहे तो अपने कॉपी में नोट भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न आया हुआ था कि वैद्युत धारा का मापन किया जाता है। अब वैद्युत धारा का मापन किससे किया जाता है, वोल्ट मीटर से कि अमीटर से, गैल्वेनोमीटर से, ऊर्जा मीटर से। तो याद रखेंगे वैद्युत धारा को जो मापन किया जाता है अमीटर से किया जाता है। किससे? अमीटर से जो है धारा को मापा जाता है। इसमें विकल्प नंबर दूसरा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो भौतिक विज्ञान में जो है क, ख, ग और घ, यहाँ पर देख सकते हैं चार प्रश्न जो है बहुविकल्पी पूछा जाता है। चारों प्रश्न जो है आपसे विद्यार्थी समझ लिए होंगे। अब अगला प्रश्न यहाँ देख सकते हैं कि अगला प्रश्न क्या आया हुआ है। तो दो का कम आया है, प्रकाश परावर्तन का नियम क्या नियम है? तो प्रकाश परावर्तन का क्या नियम बताना है, इन्हें रेखा चित्र भी बनाकर समझाइए। तो प्रकाश परावर्तन का नियम बनाना है और बताना है और इसका रेखा चित्र भी बनाना है। तो अब यहाँ देख सकते हैं इसका उत्तर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे, अब यहाँ पर नोट कर लेंगे प्रकाश परावर्तन का नियम। यह दो का क प्रश्न है, प्रकाश परावर्तन के क्या नियम है, रेखा चित्र भी बनाकर समझाइए। तो रेखा चित्र जो बनाया जाएगा कि यह जो है दर्पण है और दर्पण पे जो प्रकाश के किरणें आ रहा है और टकरा करके उसी माध्यम में प्रकाश की किरणें क्या हो जा रहा है, वापस चला जा रहा है। जो किरण आता है इस किरण का नाम क्या होता है, आपतित किरण होता है। और जो टकरा करके जो किरण जाता है उस किरण का नाम होता है परावर्तित किरण होता है। और बीच में क्या होता है, तो ये जानते हैं अभिलंब होता है। तो यहाँ पर इसका नियम बताना है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं। तो यहाँ हेडिंग नोट कर लेंगे, प्रकाश के परावर्तन के नियम। प्रकाश के परावर्तन के मुख्य नियम दो बने हैं। प्रकाश का परावर्तन का मुख्य नियम कितने हैं, दो हैं। पहला नियम क्या है, जो किरण आ रहा है देखेंगे आपतित किरण भी यहीं पर है, परावर्तित किरण भी यहीं पर है और अभिलंब भी देखेंगे यहीं पर है। तीनों जो है एक ही बिंदु पर स्थित हैं। कौन कौन है, तो कहेंगे आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल पर स्थित होता है। इसमें क्या है, आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों कहाँ पर है, एक ही तल पर स्थित है। और ये बीच का जो कोण देख रहे हैं आपतन कोण, यह है परावर्तन कोण, आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो दूसरा लिखेंगे आपतन कोण परावर्तन कोण आपस में बराबर होता है, अर्थात कोण आई बराबर कोण आर. कोण आई का क्या नाम है, तो आपतन कोण है, और कोण आर का क्या नाम है, तो परावर्तन कोण है। तो कोण आई बराबर कोण आर हो गया। तो इसमें दो नियम थे, दोनों नियम जो है समझ में आ गया होगा। और इन्हें रेखा चित्र भी बनाकर समझाइए, तो यही रेखा चित्र इसका हो जाएगा कि प्रकाश की किरणें आया है, टकरा करके जो है उसी माध्यम में वापस लौट गया है। तो समझ में आ गया होगा। अब अगला प्रश्न देखेंगे कि अगला प्रश्न क्या पूछा गया है। बहुत आसान प्रश्न आया हुआ था।
एक मोटर बाइक के हैंडल पर दो मीटर वक्रता त्रिज्या है। कौ मीटर है? दो मीटर वक्रता त्रिज्या वाला उत्तल दर्पण लगा है। उसके पीछे कोई दूसरा मोटर बाइक सवार जब उससे चार मीटर के दूरी पर है तो उस समय पहले वाले बाइक सवार के दर्पण में दूसरे का प्रतिबिंब कितनी दूरी पर दिखेगा? दो नंबर का यह प्रश्न है, बहुत ही आसान है, बस इसका भाषा दूसरा दे दिया गया है। अब बच्चे जो है इस भाषा को पढ़ करके जो है डर गए होंगे कि बहुत कठिन क्वेश्चन है, लेकिन यह प्रश्न बहुत ही सरल है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसमें जो दिया गया है वक्रता त्रिज्या इसमें कितना दिया गया है तो देख सकते हैं दो मीटर वक्रता त्रिज्या है। तो वक्रता त्रिज्या को किससे प्रदर्शित करेंगे, तो आर बराबर जो है दो मीटर है। वक्रता त्रिज्या किसे दिखाते हैं? आर से, और आर बराबर कितना है? दो मीटर दिया गया है। और जब वक्रता त्रिज्या दे देता है प्रश्न में तो सबसे पहले फोकस निकालना पड़ता है। तो फोकस का सूत्र होता है एफ बराबर आर बटा दो, मतलब फोकस दूरी किसे कहेंगे? वक्रता के आधा भाग ही क्या कहलाता है? फोकस कहलाता है। तो यहाँ लिखेंगे आर के जगह पे दो लिख लेंगे, दो से दो में भाग करेंगे तो एफ का मान क्या आ जाएगा? एक मीटर। तो इसमें फोकस दूरी कितना हो गया? एक मीटर हो गया। अब यहाँ पे लिखा है उसके पीछे कोई दूसरा मोटर, मोटर बाइक सवार उससे चार मीटर की दूरी पर है। तो जब मतलब दूसरा जो हमारा मोटर जो बाइक है वह कितने दूरी पर है? चार मीटर की दूरी पर है, तो वह वस्तु के रूप में कार्य करेगा, इसलिए लिखेंगे इसको u बराबर माइनस चार मीटर हो जाएगा। U बराबर क्या हो जाएगा? माइनस चार मीटर। U का, u का नाम क्या है? तो वस्तु की दूरी। अब वस्तु की दूरी मतलब कौन है? तो दूसरा जो बाइक है वह चार मीटर की दूरी पर है, तो u बराबर माइनस चार मीटर। और यहाँ प्रतिबिंब कितनी दूरी पे बनेगा? तो v बराबर क्या हो जाएगा? प्रश्नवाचक हो जाएगा। और यहाँ पे सूत्र लिखेंगे दर्पण का सूत्र। दर्पण का सूत्र जो है आप सभी विद्यार्थी जानते हैं कि एक बटा भी प्लस एक बटा यू बराबर एक बटा एफ होता है। यह किनका सूत्र है? तो दर्पण का सूत्र है। अब यहाँ एक बट्टा भी को उतार देंगे क्योंकि भी की गणना करना है, प्लस हो जाएगा एक बट्टा यू, यू का मान कितना है? तो यू का मान माइनस चार है, तो यहाँ माइनस चार हो जाएगा। एक बट्टा एफ, एफ का मान एक हो जाएगा, प्लस माइनस मिलेगा तो क्या बनेगा? माइनस हो जाएगा, माइनस एक बट्टा चार हो जाएगा। माइनस एक बट्टा चार को जो पक्षांतर कर लेंगे तो यह हो जाएगा एक बट्टा चार प्लस में हो जाएगा। यह माइनस एक बट्टा चार जब पक्षांतर किया गया तो क्या बन गया? प्लस एक बट्टा चार हो गया। एक बट्टा भी बराबर, अब यहाँ पर जो है चाहे तो आप कैंची गुणा कर सकते हैं या एलसीएम ले सकते हैं। चार एक नम चार, वन एक नम वन और वन में चार का गुणा करेंगे तो चार एक नम चार हो जाएगा। और चार और एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। तो एक बट्टा भी बराबर पाँच बटा क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा। यह लाइन जो है आप सभी विद्यार्थी समझ लें कैसे इसको सिद्ध करके यहाँ पे लाया गया। अब आगे देख सकते हैं भी बराबर जो है इसका उल्टा कर लेंगे, भी ऊपर जाएगा, वन नीचे जाएगा, चार ऊपर जाएगा, पाँच नीचे जाएगा, तो उल्टा हो जाएगा तो क्या बनेगा? चार बटा पाँच हो जाएगा।
पाँच से जो है चार में जब भाग करेंगे तो पाँच बट्ठे चालीस, दशमलव लगा लेंगे, जीरो बढ़ा लेंगे, पाँच बट्ठे क्या बनेगा, चालीस हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो दशमलव आठ मीटर आ जाएगा। और जीरो दशमलव आठ मीटर को अगर सेमी में बदलेंगे तो सौ से अगर गुणा कर देंगे तो अस्सी सेमी हो जाएगा। यहाँ तो चाहे मीटर में लिख सकते हैं, हाँ मीटर, मीटर से अगर सेमी में बदलेंगे तो सौ से गुणा कर देंगे तो वह सेमी में आएगा। तो यहाँ प्रश्न जो मीटर में दिया गया है तो उत्तर भी आप मीटर में ही लिखिए, तो जीरो दशमलव आठ मीटर जो है आ जाएगा। बहुत सरल सवाल था, लेकिन क्या है इसमें भाषा जो दिया गया था सवाल का वह थोड़ा सा कठिन दिया गया था। बहुत ईजी है, बस आप लोग भाषा को पकड़िए। अब अगला देखेंगे, अगला प्रश्न क्या आया हुआ था। तो अगला प्रश्न दिया गया है कि दो का ग है, एक उत्तल लेंस आवर्धन लेंस के रूप में कैसे प्रयुक्त किया जाता है, किरण आरेख की सहायता से समझाइए। तो यहाँ पर क्या दिया गया, एक उत्तल लेंस आवर्धन लेंस के रूप में कैसे प्रयुक्त किया जाएगा। तो इसका उत्तर होगा किसी उत्तल लेंस को फोकस दूरी एवं प्रकाशिकी केंद्र के मध्य पर रखकर आवर्धन लेंस के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कोई उत्तल लेंस का जो फोकस दूरी और कहाँ पर प्रकाशिकी केंद्र के मध्य पर रखकर आवर्धन लेंस के रूप में क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। अगर इसका आरेख बनाना है तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यह आरेख बना हुआ है कि यहाँ पर जो है क्या है, वह यहाँ पर यह वस्तु रखा गया है और यह उत्तल लेंस लगा हुआ है और यहाँ से फोकस किया जा रहा है। तो यह फोकस आगे जा कर के यह वस्तु का प्रतिबिंब जो है क्या बना है, बड़ा बना हुआ है। तो चाहे तो इसका आरेख भी आप लोग खांच सकते हैं, क्योंकि इसमें बताया गया है कि वस्तु का जो हमारा उत्तल लेंस का फोकस दूरी प्रकाशिकी केंद्र के मध्य में रखना है। कहाँ पे रखना है, मध्य में। मध्य मतलब बीच में रखकर आवर्धन लेंस के रूप में क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है समझ में आ गया होगा कि उत्तल लेंस आवर्धन तो आवर्धन लेंस के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। तो दो का ग जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तीन का क में कौन सा प्रश्न आया हुआ था, तो देख सकते हैं तीन का क में जो आया है, तीन प्रतिरोध जिनकी प्रतिरोधकता क्या दिया है, दो ओम है, तीन ओम है, छः ओम है, इनका किस क्रम में संयोजन किया जाए कि उनका परिणामी प्रतिरोध का मान क्या हो जाए, चार दशमलव पाँच ओम हो जाए, एक ओम हो जाए। तो यहाँ पर बताना है कि मतलब दो ओम को, तीन ओम को और छः ओम को आप किस क्रम में जोड़िए कि इसका उत्तर पहला जो है चार दशमलव पाँच आना चाहिए और दूसरा उत्तर जो है एक ओम आना चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे कि यहाँ पर सबसे पहले ध्यान देंगे कि हमको चार दशमलव पाँच ओम लाना है। अब चार दशमलव पाँच ओम कैसे आएगा, तो दो ओम को और छः ओम को किस क्रम में जोड़ दें, समांतर क्रम में जोड़ेंगे। जब दो को छः को जब जोड़ लेंगे तो जो उत्तर आएगा वह उत्तर और तीन ओम को जब मिलाएंगे तो कौन सा क्रम बनेगा, श्रेणी क्रम बन जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे छः ओम दो ओम किस क्रम में है? समांतर क्रम में है। अब समांतर क्रम का सूत्र क्या होता है? एक बटा आर डैश बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा क्या होता है? Are to होता है। यह किस क्रम का सूत्र है? तो समांतर क्रम का सूत्र है। एक बटा आर डैश उतर जाएगा। एक बटा आर वन का मान क्या है? तो आर वन का मान छः है और are to का मान क्या है? दो है। तो यहाँ पर एक बटा छः हो गया, एक बटा दो हो गया। अब यहाँ देखेंगे दोनों का हर आपस में क्या है? बराबर नहीं है, छः है और ये दो है। तो यहाँ पर हर बराबर करने के लिए यहाँ अंश में और हर में तीन से क्या कर देंगे? गुणा कर लेंगे तो हर क्या हो जाएगा? बराबर हो जाएगा। तो एक बटा छः हो गया प्लस यहाँ एक बटा दो, तीन से गुणा करेंगे तो तीन एक नम तीन, दो तिहाई छः, तीन बटा छः हो गया। दोनों का हर आपस में क्या हो चुका है? बराबर हो गया। एक बटा आर डैश बराबर हो जाएगा। तो क्या होगा? तीन और एक चार जोड़ेंगे तो तीन और एक जोड़ लेंगे तो क्या हो जाएगा? चार बटा छः हो जाएगा। तो यहाँ पर जो मान आया है एक बटा आर डैश का मान आ गया चार बटा छः आ गया। अब इसको उल्टा करेंगे तो आर डैश ऊपर जाएगा, वन नीचे आ जाएगा, छः ऊपर जाएगा, चार नीचे आ जाएगा, उल्टा कर लेंगे और चार से जब छः में भाग कर देंगे तो यह एक दशमलव पाँच ओम आ जाएगा। तो जब एक दशमलव पाँच ओम आया, यह किस क्रम में आया था? तो यहाँ पर दोनों को जब जोड़ा गया था तो यह समांतर क्रम में था। अब इसको हल किए तो एक दशमलव पाँच ओम आ गया। अब यह एक दशमलव पाँच और तीन ओम किस क्रम में रहेगा? तो श्रेणी क्रम हो जाएगा। तो अब लिखेंगे यहाँ पर एक दशमलव पाँच ओम तीन ओम किस क्रम में है? श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी क्रम का सूत्र क्या हो जाएगा? अब यहाँ आर डबल डैश कर लेंगे, यहाँ पर एक डैश था, यहाँ डबल डैश हो जाएगा। R one plus R two हो गया। आर वन का मान एक दशमलव पाँच आया। अब इसको आर वन मान लेंगे और इसको क्या मानेंगे? अब are to मानेंगे। तो एक दशमलव पाँच प्लस तीन, अब एक दशमलव पाँच में तीन जोड़ लेंगे तो क्या बन जाएगा? चार दशमलव पाँच ओम हो जाएगा। तो चार दशमलव पाँच ओम लाना था, कितना आसान था कि जो है चार दशमलव पाँच ओम आ गया। अब क्या लाना है? अब हमको लाना है एक ओम। अब एक ओम कैसे आएगा? अब एक ओम ला करके आपको दिखाया जाएगा। तो अब यहाँ क्वेश्चन नंबर जो है यहाँ टू लिख लेंगे और यहाँ पर अब बताना है एक ओम लाना है। अगर आर वन मतलब आर वन क्या था? दो ओम था। अगर दो ओम को और यहाँ पे क्या लिख दें? तीन ओम को और क्या दिया गया था प्रश्न में? छः ओम को। अब ये तीनों को जो है अगर हम समांतर क्रम में जोड़ दें, किस क्रम में? समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो समांतर क्रम में जोड़ेंगे, समांतर क्रम में है तो देखेंगे क्या उत्तर एक आ रहा है। तो सूत्र क्या होता है? एक बटा आर बराबर सूत्र होता है एक बटा आर वन प्लस एक बटा are two plus एक बटा क्या हो जाएगा, आर थ्री हो जाएगा। एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन का मान दो हो गया, are to का मान एक बटा तीन हो गया और आर थ्री का मान छः हो गया। अब यहाँ पर इसका एलसीएम जब लेंगे तो नीचे एलसीएम इसका क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। दो तिहाई छः तीन हो गया, तीन दूना छः हो जाएगा और छः यहाँ छः है तो यहाँ ऊपर अंश में एक हो जाएगा। तीन दो पाँच एक छः हो गया। एक बटा आर बराबर क्या हो जाएगा, ऊपर छः और नीचे छः, और इसका उल्टा भी करेंगे तो आर बटा एक बराबर क्या बनेगा, छः बटा छः हो जाएगा। छः से छः कट गया, आर बराबर जो है कितना आ गया, एक ओम आ गया। तो एक ओम लाना भी था, तो इसका मतलब एक ओम कब आएगा, जब दो ओम को, तीन ओम को और छः ओम को किस क्रम में जोड़ेंगे, समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो वह एक ओम आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब सीखेंगे यहाँ पर तीन का ख। तो ख वाला प्रश्न में देखें, क क का इसमें देखेंगे अथवा एक प्रश्न दे दिया गया है। अब अथवा में क्या दिया गया है, एक विद्युत चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है, समझाइए। या आप इस सवाल को लगाइए या इस प्रतिरोध के जो है कारकों के बारे में बताना है, किस पे निर्भर करता है। इस पे भी चार नंबर है और इस पे भी चार नंबर है, तो दोनों में से कोई एक ही प्रश्न का करना है। तो अब इस उत्तर को भी समझ लेते हैं, किसी विद्युत चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है। तो यहाँ लिखेंगे कि जब चालक का प्रतिरोध की निर्भरता, हेडिंग नोट कर लेंगे। अब चालक का प्रतिरोध किस पर निर्भर रहता है, तो चालक का जो प्रतिरोध होता है वह लंबाई पर निर्भर रहता है। तो लिखेंगे यहाँ पर चालक का प्रतिरोध चालक के लंबाई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो आर अनुक्रमानुपाती यल, मतलब चालक का जो प्रतिरोध है वह चालक के लंबाई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। पहला निर्भर करता है। अब दूसरा चालक का जो प्रतिरोध किस पे निर्भर करता है, तो लिखेंगे चालक का प्रतिरोध चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्योंकि यहाँ बटा में है इसलिए इसका नाम क्या हो जाता है, व्युत्क्रमानुपाती, और यहाँ बटा में नहीं है इसलिए इसका नाम क्या है, अनुक्रमानुपाती। तो चालक का प्रतिरोध चालक के लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। चालक का प्रतिरोध चालक के क्षेत्रफल के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। बताइए कितना आसान है। आप चाहे सवाल लगाइए या इसको जो है इसका निर्भर बताना है, प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है, तो प्रतिरोध जो है दो कारकों पर निर्भर करता है। तो ये दोनों कारक जो है आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। अब हम यहाँ पर प्रश्न देखेंगे तीन का ख। तीन का ख प्रश्न क्या पूछा गया है।
तो तीन का ख दिया गया है कि दूर दृष्टि से पीड़ित व्यक्ति कम से कम 50 सेंटीमीटर की दूरी तक ही पढ़ सकता है। उसे सही दृष्टि के लिए 25 सेमी की दूरी पर पुस्तक रख कर पढ़ने के लिए किस प्रकृति एवं किस फोकस दूरी का लेंस का प्रयोग करना चाहिए, चित्र बनाकर भी समझाइए। चार नंबर का यह प्रश्न है। अब इसको जो है हल करके बताया जाएगा कि इस न्यूमेरिकल को कैसे इसको हल किया जाएगा। तो यहाँ पर दूर दृष्टि से पीड़ित एक व्यक्ति है और कम से कम 50 सेंटीमीटर की दूरी को पढ़ सकता है, तो पढ़ सकता है इसलिए भी बराबर क्या लिखेंगे, माइनस पचास सेमी हो जाएगा। और वह जो है स्पष्ट दृष्टि से न्यूनतम दूरी कितना दिया है, पच्चीस सेमी है, तो यू बराबर क्या हो जाएगा, माइनस पच्चीस सेमी हो जाएगा। और एफ बराबर पूछा जा रहा है, एफ मतलब फोकस दूरी बराबर इसमें प्रश्नवाचक हो जाएगा। और लेंस का सूत्र क्या होता है, तो लेंस का सूत्र आप सभी विद्यार्थी जानते हैं क्या होता है, एक बटा एफ बराबर होता है एक बटा भी माइनस एक बटा यू होता है। ये किनका सूत्र है, लेंस का सूत्र है। अब एक बटा एफ बराबर भी, तो भी का मान क्या है, माइनस पचास सेमी दिया गया है, और यू का मान क्या है, माइनस पच्चीस सेमी दिया गया है। अगला लाइन बनेगा, यह माइनस ऊपर चला जाएगा, माइनस एक बट्टा पचास हो जाएगा, और यह, यह माइनस और यह माइनस जब मिलेगा तो क्या बनेगा, प्लस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा एक बट्टा पच्चीस हो जाएगा। अब यहाँ एक बट्टा एफ को नीचे नोट कर लेंगे। अगला लाइन बनेगा माइनस एक बट्टा पचास हो गया। अब यहाँ देखेंगे हर बराबर नहीं है, तो हर बराबर नहीं है तो कितने से गुणा कर दीजिए, दो से अंश में और दो से हर में गुणा कर लीजिए, हर आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। अब एक बट्टा पच्चीस हो गया था, यहाँ पे दो से गुणा करेंगे तो दो एक नम दो, पच्चीस दूना पचास, दो बट्टा क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा। अब दोनों का हर बराबर हो गया, पचास पचास नीचे पचास नोट कर लेंगे और दो में से एक को घटा देंगे तो एक हो जाएगा, एक बट्टा क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा। यह लाइन जो है आपसे विद्यार्थी समझ लिए होंगे। अब इसका उल्टा कर लेंगे, यफ ऊपर जाएगा वन नीचे जाएगा, तो यफ बटा एक बटा यफ बटा एक बराबर पचास बटा एक हो जाएगा, उल्टा कर लेंगे और एक में जब पचास का भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, यफ बराबर पचास सेमी हो जाएगा। तो यहाँ फोकस दूरी कितना गणना करना था, फोकस दूरी की गणना करना था, तो इसमें एफ बराबर क्या आ गया, पचास सेमी आ गया। और इसमें बताना है इसकी प्रकृति क्या है, तो इसमें प्रकृति क्या होगा, इसमें मतलब चश्मे में कौन सा लेंस लगेगा, तो लिखेंगे चश्मे में जो है उत्तल लेंस प्रयुक्त करना चाहिए। तो समझ में आ गया होगा। अब इसमें एक अथवा प्रश्न भी दे दिया गया है। अब अथवा प्रश्न क्या दिया गया है, तो अब अथवा प्रश्न को भी देख लीजिए। क्या लिखा है, एक प्रिज्म में प्रकाश का अपवर्तन किस प्रकार होता है।
एक प्रिज्म है, इसमें प्रकाश का जो है अपवर्तन किस प्रकार होता है, चित्र बनाकर आपतन कोण, अपवर्तन कोण, निर्गत कोण तथा विचलन कोण को क्या कीजिए, दर्शाइए। तो अब यहाँ पर जो है कैसे बनाएंगे, यहाँ पर सबसे पहले एक प्रिज्म बनाएंगे। प्रिज्म में यहाँ पे दो सतह जो होता है वह परावर्तक होता है। अब यहाँ से प्रकाश की किरणें पी क्यू जाएगा, इसके ऊपर किसके ऊपर गया, यहाँ पर जो है प्रिज्म पर जाएगा, तो ये प्रकाश किरणें सीधा ऐसे होकर के आर के बिंदु पे जाएगा और आर से कहाँ पे जाएगा, यस पर यह प्रकाश की किरणें जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे चित्र में ए बी सी एक प्रिज्म है। चित्र में क्या है, ए बी सी क्या है, एक प्रिज्म है, और एक किरण जो है पी क्यू, या देखिए पी क्यू है और किसके तल पे गया है, तो ए बी वाला तल पे गया है। ए बी तल ए बी पर क्या हो रहा है, अपवर्तित होकर, अपवर्तित हो गया है और अपवर्तित होकर के क्यू से किधर गया है, आर के दिशा में गया। क्यू से किधर, आर के दिशा में चली जाती है। यह किरण अब प्रिज्म के दूसरे सतह, अब यहाँ दूसरे जो तल दिया है एसी नाम है, क्या नाम है, एसी है। अब एसी से जो हमारा आर है, आर से कहाँ गया है, यस दिशा में बाहर निकल जाती हैं। इसका मतलब ए बी सतह जो हमारा तल जो देख रहे हैं इस पे पी क्यू प्रकाश आएगा और पी क्यू प्रकाश जो है सीधे कहाँ जाएगा, अब क्यू आर के पास जाएगा और आर जो है किस किस सतह पर है, तो किस तल पे है, तो ए सी तल पर है और आर से कहाँ पे जाएगा, यस पे जाएगा। तो यहाँ प्रश्न क्या गया है, पूछा गया था एक प्रिज्म में प्रकाश का अपवर्तन किस प्रकार होता है, तो समझ में आ गया अपवर्तन की क्रिया कैसे हुआ है। यहाँ प्रकाश गया, सीधा हुआ, सीधा करके मुड़ गया, तो यही जो है किसमें घटना घटा है, तो प्रिज्म में अपवर्तन की घटना घटा है। अब यहाँ पे जो ऐसे मिला लेंगे, ऐसे इस, यहाँ से इसको मिला लेंगे और इसको आगे की तरफ मिलाएंगे और यहाँ से भी आगे की तरफ मिलाएंगे, तो यहाँ आपतन कोण हो जाएगा। यह कोण कौन सा है, आपतन कोण हो जाएगा। इसको I one कहेंगे, इसको आर वन कहेंगे, इसको आई टू कहेंगे और इसको are to कहेंगे और ये विचलन कोण डेल हो जाएगा। यह जो कोण बनेगा क्या बनेगा, विचलन कोण क्या बना, डेल बन जाएगा। तो समझ में आ गया होगा, यह विचलन कोण हो गया, यह आपतन कोण हो गया, यह अपवर्तन कोण हो गया। तो यह चित्र को जो है आप सभी विद्यार्थी बना लीजिए, आपके बुक में भी ऐसे चित्र बना हुआ है। तो प्रश्न नंबर तीन का ख का अथवा भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब लास्ट जो प्रश्न चौथा है भौतिक विज्ञान का, देख सकते हैं क्या दिया गया है। निम्न वैद्युत परिपथ में आर वन का मान 10 ओम दिया गया है, are to का मान और आर थ्री का मान 20 ओम दिया गया है। ये दोनों मान आपस में क्या है, बराबर दिया गया है। और R four, R five, R six का मान 30 ओम दिया गया है। ये तीनों मान आपस में क्या है, बराबर हैं। यहाँ दो मान बराबर है और यहाँ पर तीन मान बराबर है और यहाँ एक चित्र बना दिया गया है और चित्र में बताया गया कि ए जो है ए मीटर है, यह बैटरी है और यह कुंजी है। अब इनके सहायता से क्या प्रश्न पूछा जा रहा है, परिपथ को 12 वोल्ट के बैटरी से संयोजित किया गया है।
गणना करके बताइए कि परिपथ का कुल प्रतिरोध कितना है तथा बैटरी से कितनी वैद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। सात नंबर का यह प्रश्न आया हुआ है। बहुत सरल है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। अब यहाँ पे जो चित्र बना था, अब इसी चित्र को जो है यहाँ पर बना लिया जाएगा और यहाँ पे ध्यान देंगे कि यह are to और आर थ्री, अब यहाँ देखिए are to और आर थ्री यह किस क्रम में है, तो याद रखिएगा यह समांतर क्रम में है। और R four, R five, R six जो है ये भी किस क्रम में है, समांतर क्रम में है। तो पहले इसको हल कर लेंगे, समांतर क्रम में क्या आएगा, और पुनः इसको हल करेंगे तो समांतर क्रम में उत्तर क्या आएगा। जब उत्तर यह मालूम हो जाएगा तो यह उत्तर और यह उत्तर और यह आर वन मिलाएंगे तो किस क्रम में बनेगा, तो श्रेणी क्रम बन जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पर दोनों यह समांतर समांतर और ये पूरा मिलेगा तो श्रेणी बनेगा। पहले ऐसे इसको हल कर लिया जाए तो यहाँ लिखेंगे are to और आर थ्री, कौन कौन था, are to देख लीजिए, are to और आर थ्री जो है समांतर क्रम में है, तो लिखेंगे यहाँ पर R two comma R three समांतर क्रम में है। अब समांतर क्रम का सूत्र क्या होता है, तो आप सभी विद्यार्थी जानते हैं एक बट्टा आर बराबर एक बट्टा are two plus एक बट्टा आर थ्री हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो प्रतिरोध are to are three लिए हैं, इसलिए यहाँ पर are to are three लिखेंगे। और are to का मान भी प्रश्न में कितना दिया गया था, बीस दिया गया था, और आर थ्री का मान भी प्रश्न में कितना दिया गया है, बीस दिया गया है। तो ये दोनों का हर आपस में क्या है, बराबर है, बीस बीस है, तो ये दोनों का हर बराबर नीचे बीस उतर जाएगा और एक एक जोड़ लेंगे दो हो जाएगा, इसका उल्टा कर लेंगे तो आर बट्टा एक बराबर और यहाँ बीस बट्टा दो हो जाएगा। दो से बीस में जब भाग करेंगे तो आर बराबर कितना आ जाएगा, दस ओम आ जाएगा। इसका मतलब इसमें जो है टोटल दस ओम का प्रतिरोध है। अब इसको हल करेंगे तो R four R five R six, तो लिखेंगे यहाँ पर R four R five R six जो है किस क्रम में है, समांतर क्रम में है। अब समांतर क्रम का सूत्र क्या होता है, तो एक बटा आर डैश बराबर एक बटा आर फोर, एक बटा आर फाइव, एक बटा आर सिक्स। तो यहाँ का आर फोर का भी मान तीस है, आर फाइव का भी मान तीस है और आर सिक्स का भी मान क्या है, तीस है। तीनों का हर आपस में क्या है, बराबर है, तो नीचे तीस हो जाएगा और एक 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 जोड़ लेंगे तो क्या बनेगा, तीन बटा तीस हो जाएगा। उल्टा कर लेंगे तो तीस बटा तीन हो जाएगा। तीन को तीस में भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस ओम आ जाएगा। इसका मतलब इसको भी हल किया गया तो यह दस ओम आया और इसको भी हल किया गया तो दस ओम आया और आर वन भी दस ओम आया, तो इसका मतलब दस ओम दस ओम दस ओम किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। तो यहाँ लिख लेंगे आर वन बराबर दस था और यहाँ दस से जो है दूसरा वाला मान दस ओम आया था और यहाँ दस मतलब दस मतलब दो बार ये क्यों लिखे हैं, मतलब इसका मान भी दस है और इसका भी मान क्या है, दस है, इसलिए आर वन दस ओम दस ओम श्रेणी क्रम में है। तो आर डैश बराबर आर वन प्लस दस प्लस दस, मतलब सूत्र क्या होता है, R one R two R three होता है, इसलिए आर वन का मान दस हो गया, यहाँ are to का मान दस हो गया, आर थ्री का मान दस हो गया। इसको जोड़ेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा, तीस ओम जो है इस परिपथ में आ जाएगा प्रतिरोध। पूरे परिपथ में 30 ओम का प्रतिरोध है। और इसमें वोल्टेज कितना दिया गया है, 12 वोल्ट का जो है बैटरी लगा, V बराबर 12 वोल्ट हो गया। I बराबर सूत्र हो जाएगा V बटा आर डबल डैश लिखेंगे, क्योंकि आर डबल डैश वाला जितना आएगा उसी का प्रयोग करेंगे। आर डबल डैश 30 है तो यहाँ 12 में 30 का भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर जीरो दशमलव चार एम्पियर आ जाएगा। या इसको जो है 3 से काट करके छोटा बना करके भाग दे दीजिए तो इसमें धारा कितना बढ़ा, जीरो दशमलव चार एम्पियर धारा प्रवाहित हो रहा है। पूरे परिपथ में अगर पूछा जाए कितना प्रतिरोध है, 30 ओम का प्रतिरोध है और इसमें धारा कितना बढ़ा तो जीरो दशमलव चार एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रहा है। तो प्रश्न नंबर चार जो है आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। अब इसमें एक आठवां प्रश्न भी पूछा गया है कि आठवां प्रश्न क्या है, वैद्युत मोटर का कार्यकारी सिद्धांत क्या है, नामांकित चित्र के सहायता से इसकी कार्यविधि को समझाइए, भी सात नंबर का है। ये आप सवाल नहीं लगा पाएंगे तो वैद्युत मोटर के बारे में आपको बताना है। तो वैद्युत मोटर किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो लिखेंगे यहाँ पर वैद्युत मोटर जो होता है, वैद्युत मोटर एक ऐसा यंत्र है जो विद्युत ऊर्जा को किसमें बदलता है, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। मतलब विद्युत ऊर्जा के माध्यम से यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाला उपकरण कौन है, तो वैद्युत मोटर होता है। अब इसका सिद्धांत क्या है, तो लिखेंगे जब किसी कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखकर उसमें धारा प्रवाहित की जाती है, जब कोई कुंडली है उसमें चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाएगा और जब इसमें धारा प्रवाहित की जाती है तो कुंडली पर एक बल युग्म कार्य करने लगता है जो कुंडली को उसकी अपनी अक्ष पर घुमाने का प्रयास करता है। यदि कुंडली अपने अक्ष पर घूमने के लिए स्वतंत्र हो तो वह घूमने लगती है। तो जब मोटर के अंदर जब धारा प्रवाहित किया जाता है तो उसके अंदर जो आर्मेचर कुंडली लगा होता है वह कुंडली क्या होता है, अपने अक्ष पर क्या होती है, घूमने लगती हैं। तो इसका सिद्धांत भी समझ में आ गया होगा। अब इसका जो है कार्यविधि भी पूछा जा रहा है, तो कार्यविधि कैसे लिखेंगे, जब बैटरी से कुंडली में वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं, जब बैटरी से धारा जब कुंडली के अंदर जाता है तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से कुंडली की भुजा ए बी तथा सी डी पर बराबर परंतु विपरीत दिशा में एक बल कार्य करने लगता है और यह बल युग्म बनाते हैं, जिसके कारण कुंडली दक्षिणावर्त घूमने लगती हैं और कुंडली के साथ उनके सिरों पर लगे विभक्त वलय भी घूमने लगते हैं। तो विभक्त वलय कब घूमते हैं, जब जब कुंडली के अंदर वैद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है तो वह जब धारा इसके अंदर जाता है तो वह जो कुंडली आर्मेचर कुंडली है वह दक्षिणावर्त घूमने लगती हैं, जिसके द्वारा विभक्त वलय भी घूमने लगते हैं। तो इस भाग में जो है भौतिक विज्ञान के सभी प्रश्नों को हल करके बताया गया। तो यह वीडियो आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा। अगले भाग में टोटल रसायन विज्ञान के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा और इसका एक प्लेलिस्ट बना लिया जाएगा और इसमें सातों सेट का पेपर को हल करके उस प्लेलिस्ट में वीडियो को एक पास कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो को जो है अपने सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिए, जिससे सभी विद्यार्थी जो है अपना अपना जो है उत्तर को मिलान कर लें कि क्या उत्तर जो लिखे हैं क्या वह सही है कि गलत है, कितने प्रश्न हमारा सही है, कितने प्रश्न मेरा गलत है। तो उम्मीद करते हैं यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।